असली गुनहगार कौन है, किसके उस पर यह सब कुछ हो रहा है?
देखिए, कोई ना कोई बहुत बड़ा नैरेटिव सेट है, कोई ना कोई बहुत बड़ा है जो भारत को हमसे ज़्यादा बेहतर जानता है। बारंबार हिट एंड ट्रायल मेथड चल रहा है। कश्मीर फाइल्स आई और फिल्मों को लेके भी हंगामा काटने की कोशिश करी, राष्ट्रवाद को जगाने की कोशिश की गई हिंदू धर्म के नाम पे, तो वहाँ पे से भी एक माहौल बनाया जा रहा है और यहाँ भी रियल लाइफ भी और रियल लाइफ भी, दोनों जगह हिट एंड ट्रायल मेथड चल रहा है, कोशिश की जा रही है। तो उस नैरेटिव सेटर को इतनी आसानी से थोड़ी ना ढूंढ लेंगे आप। वही ऑपरेट कर रहा है bjp को, वही ऑपरेट कर रहा है कांग्रेस को, वही ऑपरेट। स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि हम भगवान हमारी मिट्टी में राजनीति डाल गया, डालना भूल गया। अब आप एक बात देखिए, वही ऑपरेट कर रहा है केजरीवाल को। सन 2014 में मैं चंद नौजवान युवाओं को देखा करता था, उनके साथ साइकिल पे घूमा करता था, वो नारे लगाते थे मल्टीनेशनल के तीन दलाल, कांग्रेस, मोदी, केजरीवाल। तो मैं उनसे तो पूछता था, भाई हमारे लिए में कोई उम्मीद है? बोले पहले चार घोड़े तो उन्हीं के लिए दौड़ रहे हैं, पैसे से दौड़ना पड़ता है। तो ये थोड़ी सी दिक्कत थी। अब नैरेटिव सेटर कुछ कुछ समझ में आना शुरू हो गया है।
आखिर Nupur sharma को जो लेकर जो विवाद शुरू हुआ, कब खत्म होगा ये, कब इसका अंत होगा, कब थमेगा ये?
देखिए, आपने गैस ऑन करी, उस पर दूध रख दिया, आंच मिली, दूध उबला। अब आप क्या करेंगे? या तो गैस बंद करेंगे और नहीं तो उस पर पानी की छींटें मारेंगे। तो ये दोनों काम कर सकते हैं कि या तो इन सबको गिरफ्तार करके अंदर कर दो, सारों पे एक साथ कार्रवाई कर दो, गैस बंद हो गई, और नहीं तो उस पर से उतार के उसे रख दो और ज़्यादा तेज उबल रहा हो तो उस पर थोड़ी सी पानी की छींटें मार दो। हिंदुस्तानी भी बहुत देर तक जोश में नहीं रहेगा, हिंदुस्तानी भी बहुत ज़्यादा देर तक जोश में नहीं रहेगा, ये भी शांत हो जाएगा। लेकिन शांति से पहले ये ऐसे जख्म ना दे जाए कि जिन्हें ठीक करना भारी पड़े, ये है दिक्कत।
वकील साहब एक बात बताइए, जब देश में कोई आंतरिक कलह होती है तो ये सारा का सारा मैनेज करने का काम जो होता है वो गृह मंत्री के हाथ में होता है। इतना कुछ हो जाने के बाद क्या आपको लगता है कि गृह मंत्री को अपने पद पे मतलब उसी गर्व के साथ बने रहना चाहिए?
वो तो पृथ्वीराज, सम्राट पृथ्वीराज फिल्म का प्रमोशन कर रहे थे और उनकी कितनी नॉलेज है, मैं उनसे एक ही बात पूछना चाहूँगा। ये जो मैंने आपसे रियल लाइफ और रियल लाइफ कही थी ना, इतिहास बताता है कि मोहम्मद गौरी को 14 मार्च को रामलाल खोकर ने झेलम नदी के किनारे मारा था। अब इतिहास के पुनर्लेखन में लिखा जा रहा है कि के मोहम्मद गौरी को पृथ्वीराज ने अंधा होने के बाद चंद्र बरदाई के निर्देश के अनुसार लक्ष्य को साधते हुए शब्द भेदी बाण से मारा। अब इसका लिखने वाला कौन है? मुंबई फिल्म इंडस्ट्री। ये कौन लिख रहा है? मुंबई फिल्म इंडस्ट्री। और किसके ऊपर? चंद्रबरदाई के पृथ्वीराज रासो पे। सबसे खूबसूरत बात बताऊं पृथ्वीराज रासो की, चंद्रबरदाई ने लिखा है पृथ्वीराज रासो में इस घटना के बारे में लिख के कि और मेरी भी हत्या वहीं हो गई थी। तो फिर लिखने कौन आया था? तो वो आजकल हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री समझा रहे हैं, गणित पढ़ रहे हैं, गणित समझा रहे हैं,
एक तरफ तो गृह मंत्री प्रमोशन कर रहे हैं, लेकिन प्रमोशन करने के बाद में भी तो पिक्चर तो फ्लॉप हो गई पूरी तरीके से।
तो उन पे क्या फ़र्क पड़ता है? थोड़ा बहुत फ़र्क अक्षय कुमार पे पड़ेगा, नहीं तो फाइनेंसर तो यही है, इनके पास तो इतने पैसे हैं, इतने पैसे हैं, ऐसी सौ फिल्म फ्लॉप हो जाए, सत्ता दिलवा दे बस।
नहीं, लोग तो बदनामी भी कर रहे हैं ना, मजाक उड़ा रहे हैं, बोले गृह मंत्री ने प्रमोशन किया फिर भी फिल्म।
नहीं, मजाक उड़ाने से इनके ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है? अगर ऐसे मजाक उड़ाने से इनके ऊपर फ़र्क पड़ता होता तो ये राजनीति में आते ही क्यों? तो इन पे इन चीज़ों का फ़र्क नहीं पड़ता।
नुपुर का जो विवाद है, इसमें आखिर प्रधानमंत्री को दखल देने के लिए इतना क्यों सोचना पड़ रहा है, आखिर क्यों मतलब चुप्पी साधे हुए हैं वो अभी?
एक फिल्म आई थी ट्यूबलाइट, बस ऐसे प्रेशर के वक्त पे ये कर तो जाते हैं। मैंने बताया ना आपको पहले एक बार इनके बारे में बताया था, बच्चे दो तरीके के होते हैं। एक बच्चा वो होता है जो आवाज़ लगाता है, कर ली, माँ आती है दो चपत मारती है, कहती है पहले नहीं बोल सकता था, फिर कच्छा उतारती है, उसे पॉटी पे बैठाती है, उसकी पॉटी भी धोती है और कच्छा भी धोती है, और फिर उसके कान पे दो लगा के कहती है करने से पहले बोला कर। और दूसरा ये मोदी है, दूसरा बच्चा क्या कहता है कि करनी है, तो ये इस टाइम पे ये बच्चा जो है दूसरी तरफ शिफ्ट हो जाता है। इस पे संवैधानिक जिम्मेदारी तो ये है कि ये सबको भरोसे में लेकर चले, लेकिन ये इस टाइम पे ऐसा हो जाता है कि बस।
वकील साहब, हमारा एक सवाल है कि जब सरकार पूरी तरीके से इस मामले को शांत करने में विफल हो रही है, इसकी कोई भी इसका तंत्र काम नहीं कर पा रहा है, चूंकि वकील हो आप, न्याय व्यवस्था का क्या ये जिम्मेदारी नहीं बनती है कि अब उसको दखल कर देना चाहिए इसमें?
मैं सुमोटो कॉग्निजेंस की बात नहीं कर रहा था, मेरे को तो शर्म इस बात पे भी आ रही है कि जहांगीरपुरी के मामले में तो फौरन भागे भागे चले गए, स्टे कर दो, स्टे कर दो, स्टे कर दो। अब ऐसे मामले में जब supreme court मूव करना चाहिए कि व्हाट आर यू डूइंग, इसे कमिश्नर ऑफ पुलिस को हटाओ, जांच अपने हाथ में लो, राष्ट्र का सिर झुक रहा है बाहर, तुम भी तो पार्ट हो उसी के, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, तुम भी तो कॉन्स्टिट्यूशन के गार्जियन हो, तो देश तुम्हारा नहीं है क्या? supreme court के जजेस के यहाँ अखबार नहीं आता क्या? टीवी नहीं देखते? वो तो जब चाहें कॉग्निजेंस लेके, वो तो रात को दो बजे ले सकते हैं।
तो इस वक्त उन्हें कौन रोक रहा है?
एक आखिरी सवाल, आ, कुछ भी आ, अगर किसी ने अपमानित किया है किसी को, उसके लिए जो है हमारे देश में कम से कम हज़ार तरीके की ऐसी व्यवस्थाएं हैं जिनके तहत हम अपना आ, जो है रोष व्यक्त कर सकते हैं। इस रोष को व्यक्त करने के लिए दंगा कर देना, पत्थरबाजी करना और बसें जला देना, पुलिस पे पथराव कर देना, इसको कहाँ तक आप जस्टिफाई करते हैं?
हम ऐसे हैं ही ऐसे, क्या जस्टिफाई करें हम? आपके घर में आपके भाइयों में लड़ाई हो जाती है, आपके परिवार में लड़ाई हो जाती है, आप टीवी फोड़ देते हैं क्या? आप घर का सामान की तोड़फोड़ करने लगते हैं क्या? अगर आप ऐसा अपने घर में भी करते हैं तो फिर देश में करें, और अगर घर में नहीं करते हैं तो देश में मत करिए। देखिए ये देश जो है ना, हमारा रास्ता बदला है कब से। सुभाष चंद्र बोस नाम सुना है? जो भारतीय सिपाही ब्रिटिश आर्मी में भर्ती हुए और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया अंग्रेजों द्वारा, उनको उन्होंने लेके उन गिरफ्तार सिपाहियों को लेकर आज़ाद हिंद फौज बनाई। और जब हिंदुस्तान को आज़ाद कराने के लिए हिंदुस्तान की तरफ चले तो बीच में ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे स्थितियां बदल गई और जापान हारने लगा, तो रसद रुक गई। तो सिख, मुस्लिम और हिंदू तीनों एक ही देग में बना हुआ वो खाना खा रहे थे जो तीनों में से कोई नहीं खाता था, घास की रोटी। क्योंकि सुभाष चंद्र बोस ये कह रहे थे कि भूखे मत मर जाना, जो मिल रहा है वो खा के देश को आज़ाद कराने चलो। भारत की आज़ादी अगर उस रास्ते से आई होती तो आज ये देश दूसरा होता। ये आज़ादी आई गुजरातियों के रास्ते से। Gandhi was a Gujarati, Jinnah was a Gujarati, Patel was a Gujarati, Morarji Desai was a Gujarati, अब तो सारे ही गुजराती हैं, Modi is a Gujarati, Amit Shah is a Gujarati. तो बाकी राष्ट्र जो है ये इस बात को समझ नहीं पाया। और गुजराती से बचो और आपस में भाईचारे से रहो और भगत सिंह की और सुभाष चंद्र बोस वाली भावना को याद रखो।